Hello friends and welcome to our channel. तो दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं Eternals की powers के बारे में। इस वीडियो में हम हर एक इटर्नल की powers को डिस्कस करेंगे। तो दोस्तों, जैसा कि हम सब जानते हैं कि mcu में Eternals पर एक लाइव एक्शन मूवी आने वाली है। मूवी की कास्ट को भी रिवील कर दिया गया है और बहुत जल्द मूवी का ट्रेलर भी देखने को मिलेगा। फिल्म को इस साल नवंबर में रिलीज होना था, लेकिन कोविड नाइन्टीन की वजह से फिल्म की रिलीज को डिले कर दिया गया है। अब इस फिल्म को February 2021 में रिलीज किया जाएगा। मूवी में हमें ten Eternals नजर आएंगे। इस वीडियो में हम इन सभी ten Eternals की powers को डिस्कस करेंगे। तो बिना टाइम वेस्ट किए ये शुरू करते हैं। तो दोस्तों, यूजुअली हर सुपर हीरो के पास अपनी यूनिक powers होती हैं और ऐसा बहुत कम होता है कि कई सुपर हीरोज की सिमिलर powers हों। Eternals में कई powers सेम हैं। सब Eternals के पास है super strength, teleportation, telepathy, telekinesis, matter manipulation, flight route, levitation, creating illusions and the ability to shoot cosmic rays out of their eyes and hands. इसके अलावा किसी इटर्नल का मरना नियरली इम्पॉसिबल है, क्योंकि Eternals के पास अपनी बॉडी के मॉलिक्यूल्स पर फुल कंट्रोल होता है और इस एबिलिटी से वो अपनी बॉडी पर लगी किसी भी चोट को इजीली हील कर लेते हैं। इस तरह Eternals इमोर्टल भी हैं। Eternals कॉस्मिक एनर्जी को यूज करके अपनी एबिलिटीज को और भी ज्यादा एनहेंस कर सकते हैं। यही वजह है कि कुछ Eternals के पास अपनी यूनिक powers भी हैं और यही वजह है कि कुछ Eternals बाकी Eternals से ज्यादा पावरफुल हैं। तो अब हम बात करते हैं ईच इटर्नल की यूनिक powers के बारे में। Number 1, Kingo. Eternals movie में किंगो का रोल प्ले कर रहे हैं कुमैल नंजियानी। कॉमिक्स में किंगो काफी कम अपीयर हुआ है और इसी वजह से किंगो की यूनिक powers का ज्यादा नॉलेज नहीं है। किंगो एक एक्सपर्ट स्वॉर्ड्समैन है। एज ए स्वॉर्ड्समैन किंगो के स्किल्स बहुत ज्यादा हैं। किंगो के पास बाकी सब powers भी हैं जो कि हर इटर्नल के पास होती हैं, जिनके बारे में हम पहले डिस्कस कर चुके हैं। इसके अलावा वो एक स्किल्ड स्वॉर्ड्समैन है। कुमैल नंजियानी को स्किल्ड स्वॉर्डमैन दिखाया जाएगा या नहीं, इसकी कोई कंफर्मेशन नहीं है। नंबर 2, ikaris. ikaris का रोल प्ले कर रहे हैं रिचर्ड मैडन। ikaris की कोई एक दो यूनिक powers नहीं है, बल्कि ikaris की सब powers ही यूनिक हैं और यही वजह है कि ये बाकी Eternal से ज्यादा पावरफुल है। इसकी powers और एबिलिटीज बाकी Eternal से ज्यादा बेटर हैं। ikaris सेकंड स्ट्रॉन्गेस्ट इटर्नल है अर्थ पर। जितनी भी powers के बारे में हमने ऊपर डिस्कस किया है जो कि हर एक इटर्नल के पास होती हैं, ikaris उन सब powers में सुपीरियर है। नंबर 3, गिलगामेश। गिलगामेश का रोल प्ले कर रहे हैं डॉन ली और गिलगामेश ही सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट इटर्नल है अर्थ पर। गिलगामेश ikaris से भी ज्यादा स्ट्रॉन्गर है। इसकी स्ट्रेंथ ही उसकी यूनिक पावर है। अब तक mcu में Marvel स्टूडियोज की तरफ से कैप्टन Marvel को सबसे ज्यादा स्ट्रॉन्गर करार दिया गया है, लेकिन आपको जानकर ये हैरानी होगी कि गिलगामेश कैप्टन Marvel से भी ज्यादा स्ट्रॉन्गर है। इस इनक्रेडिबल स्ट्रेंथ के अलावा गिलगामेश के पास बाकी eternal powers तो हैं ही, तो गिलगामेश कितना ज्यादा पावरफुल है इसका अंदाजा तो आप लगा ही सकते हैं। नंबर 4, फेस्टोस। जिस तरह गिलगामेश की मेन पावर इसकी स्ट्रेंथ है, इसी तरह फेस्टोस की मेन पावर है कॉस्मिक एनर्जी को एक वेपन के तौर पर यूज करना। फेस्टोस का रोल प्ले कर रहे हैं ब्रायन हेनरी। जैसा कि हम पहले डिस्कस कर चुके हैं कि कॉस्मिक एनर्जी को यूज करने की एबिलिटी हर इटर्नल के पास होती है, इसी तरह फेस्टोस के पास भी ये एबिलिटी है, लेकिन फेस्टोस कॉस्मिक एनर्जी को यूज करने में काफी ज्यादा एक्सपीरियंस्ड है और बाकी Eternals के मुकाबले में कॉस्मिक एनर्जी को ज्यादा अच्छे से यूज करता है। यही इसकी यूनिक पावर है। फेस्टोस कॉमिक्स में वेपन्स क्रिएट करता है, और रूमर्स के अकॉर्डिंग हमें मूवी में भी फेस्टस को एक इन्वेंटर और वेपन मेकर दिखाया जाएगा। तो दोस्तों, अगर इस कैरेक्टर का मीटअप टोनी स्टार्क के साथ होता तो ऑफकोर्स वो सीन बहुत ज्यादा औसम होने वाला था, लेकिन अब ऐसा नहीं हो सकता। नंबर फाइव, thena. तो दोस्तों, thena का रोल प्ले कर रही हैं Angelina Jolie. thena एक स्किल्ड वॉरियर है जिसने कई साल ट्रेनिंग में गुजारे हैं। वो डिफरेंट वेपन्स को यूज करने में काफी माहिर है। thena के फेवरेट वेपन्स गोल्डन स्पीयर और क्रॉसबो हैं। तो इससे ये अंदाजा तो लगाया जा सकता है कि Angelina Jolie का कैरेक्टर thena हमें मूवी में एक जबरदस्त एक्शन सीन्स में दिखने वाला है। नंबर सिक्स, sersi. sersi का रोल प्ले कर रही हैं गेमा चैन। sersi की यूनिक पावर है मैटर मैनिपुलेशन। ये पावर हर इटर्नल के पास होती है, लेकिन sersi का इस पावर पर ज्यादा कंट्रोल है और इसी वजह से ये बाकी इटर्नल्स के मुकाबले में इस पावर को ज्यादा अच्छे से यूज कर पाती है। sersi कॉमिक्स में एवेंजर्स का पार्ट भी रह चुकी है, तो ऑफकोर्स sersi का एक मेन रोल होने वाला है मूवी में। नंबर सेवन, स्प्राइट। मूवी में स्प्राइट का रोल प्ले कर रही हैं लिया मैकग। कॉमिक्स में स्प्राइट बॉय था, लेकिन मूवी में जेंडर चेंज कर दिया गया है। स्प्राइट की यूनिक पावर भी मैटर मैनिपुलेशन है। स्प्राइट sersi से ज्यादा स्किल्ड तो नहीं है, लेकिन बाकी इटर्नल से ज्यादा अच्छे से इस पावर को यूज करती है। स्प्राइट एक चाइल्ड है, इसीलिए वो अपनी पावर्स को ज्यादातर प्रैंक्स करने के लिए यूज करती है। नंबर एट, मकारी। तो दोस्तों, अब ये वो मकारी नहीं है जो हम सब करते हैं स्टडीज में, बल्कि ये एक इटर्नल का नेम है। मकारी का रोल प्ले कर रहे हैं लोरेन रिडलोफ। मकारी की यूनिक पावर है इसकी स्पीड। मकारी का एम्बिशन है यूनिवर्स में सबसे फास्टेस्ट बनना। इसके अलावा बाकी सब पावर्स जो एक इटर्नल के पास होती हैं वो तो मकारी के पास हैं ही। कॉमिक्स में मकारी क्विकसिल्वर को भी हरा चुका है, तो इससे आप इस बात का अंदाजा तो लगा ही सकते हैं कि मकारी कितना ज्यादा फास्ट है। मकारी फ्लैश से ज्यादा फास्ट है या नहीं, इसकी तो कोई कंफर्मेशन नहीं है। नंबर नाइन, ड्रू। ड्रू का रोल प्ले कर रहे हैं बैरी क्यूघान। ड्रू की ज्यादातर पावर्स बाकी इटर्नल से सिमिलर हैं, लेकिन दो पावर्स में वो ज्यादा सुपीरियर है। ड्रू भी मैटर मैनिपुलेशन में माहिर है, लेकिन स्प्राइट की तरह sersi से ज्यादा स्किल्ड नहीं है। ड्रू की दूसरी यूनिक पावर है टेलीपैथी। ड्रू बाकी इटर्नल से टेलीपैथी में ज्यादा माहिर है। वो लोगों के दिमाग को इजीली पढ़ सकता है और बड़ी आसानी से किसी के ब्रेन को मैनिपुलेट भी कर सकता है। ड्रूग अपनी पावर्स को रॉन्ग वे में यूज करता है और लोगों से अपना काम निकलवाने के लिए उनके माइंड को मैनिपुलेट करता है। नंबर टेन, एजक। एजक का रोल प्ले कर रही हैं Salma Hayek. तो दोस्तों, एजक के जेंडर को भी चेंज कर दिया गया है मूवी में। कॉमिक्स में एक कैरेक्टर मेल था। एजक के पास वो सब पावर्स हैं जो यूजुअली एक इटर्नल के पास होती हैं, लेकिन एजक के पास एक यूनिक पावर भी है जो कि किसी दूसरे इटर्नल के पास नहीं है। एजक अपने क्रिएटर्स यानी सेलेस्टियल से कम्युनिकेट कर सकती है। एजक इटर्नल्स की लीडर है। लीडर होने के नाते एजक का मेन रोल होने वाला है मूवी में। तो दोस्तों, मुझे ऐसा लगता है कि मूवी में सेलेस्टियल्स दोबारा अर्थ पर आएंगे, जिसकी खबर एजक को पहले पहुंच जाएगी। सेलेस्टियल्स एक प्लेनेट पर क्रिएशन करने के बाद हजारों साल बाद दोबारा उसी प्लेनेट पर जाते हैं, ये देखने के लिए कि उनकी क्रिएशन के बाद उस प्लेनेट पर सब कुछ कैसा चल रहा है। अगर उन्हें लगता है कि प्लेनेट पर कुछ तो गड़बड़ है तो वो पूरे प्लेनेट को ही डिस्ट्रॉय कर देते हैं। पॉसिबल है कि हमें मूवी में भी ऐसा ही कुछ दिखाया जाए जिसमें इटर्नल सेलेस्टियल्स को रोकने की कोशिश करेंगे। तो दोस्तों, अगर आप इटर्नल्स की हिस्ट्री और ओरिजिन के बारे में डिटेल में जानना चाहते हैं तो आप हमारी हिस्ट्री ऑफ इटर्नल्स की वीडियो को देख सकते हैं। तो बस दोस्तों, इस वीडियो में इतना ही।
आपको ये वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट करके जरूर बताएं। प्लस अपकमिंग Eternals मूवी के हवाले से आपकी क्या थॉट्स हैं इसके बारे में भी हमें कमेंट करके जरूर बताएं। अगर ये वीडियो पसंद आई है तो लाइक करें, शेयर करें दोस्तों के साथ, सब्सक्राइब के बटन पर क्लिक करें और बेल के आइकन को जरूर प्रेस कीजिएगा ताकि मेरी आने वाली हर न्यू वीडियो की अपडेट आप तक पहुंच सके। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, टिल then बाय।